Aaj ki is video me ham bat karenge ki हम अपने बच्चों के लिए सर्दियों में कौन सा तेल यूज़ करें। दोस्तों, क्योंकि सर्दियों में हमें जब भी बच्चों के लिए ऑयल को यूज़ करना है, ऐसा ऑयल यूज़ करना है जो कि थोड़ा गर्म तासीर का हो, क्योंकि बच्चों के लिए आप किसी भी सीज़न में अगर ऑयल यूज़ करते हैं तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि सीज़न के अकॉर्डिंग ही बच्चे के लिए ऑयल को यूज़ करें। गर्मियाँ हो तो ठंडा ऑयल बच्चे के लिए यूज़ करना है और सर्दियाँ हैं तो बच्चे के लिए ऐसा ऑयल यूज़ करना है जो कि गर्म तासीर का हो। यहाँ जो है मैं आपके साथ में छः से सात ऑयल ऐसे ही बताऊंगी जो कि आप सर्दियों में अपने बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपके बच्चों को अंदर से गर्माहट रखेंगे, अंदर से गर्माहट देंगे और आपका बच्चा सर्दियों में अंदर से गर्माहट फील करेगा और उसको जल्दी से जल्दी सर्दी खांसी जुकाम के जो चांसेस हैं या सर्दी लगने के जो चांसेस हैं वो नहीं होंगे। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला ऑयल है आलमंड ऑयल। जी हाँ दोस्तों, जिसे हम बादाम रोगन तेल भी कहते हैं। इस ऑयल को आप अपने बच्चों के लिए सर्दियों में इजीली यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है और इसकी तासीर भी गर्म होती है। ये इस ऑयल से आप अपने बच्चों की हेड की मसाज करें। बच्चे की जो हेयर वगैरह में प्रॉब्लम है ना, बच्चों के हेयर अगर झड़ने लगे हैं या बच्चों के हेयर कम है तो उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। तो आप पहले ऑयल में बच्चों के लिए बादाम रोगन तेल यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड ऑयल है oliveoil. जी हाँ दोस्तों, oliveoil भी बच्चों के लिए बहुत अच्छा ऑयल होता है। इसमें आपको एक्स्ट्रा वर्जिन जो ऑयल होता है oliveoil का, वो यूज़ करना है, जो कि आपके बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा सर्दियों के मौसम में, ठीक है। नेक्स्ट ऑयल है तिल का तेल। जी हाँ दोस्तों, ये तेल जो है बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत ज़्यादा इसकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है। दोस्तों आप कोई भी तेल यूज़ करते हैं ना, तो यूज़ करने से पहले आपको किस बात का ध्यान रखना है ये बात मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो जैसा कि मैंने कहा, थर्ड ऑयल है जो है तिल का तेल होता है, जो वो आप बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके घर में तिल का तेल होता है या आपके पास है, आप घर में यूज़ करती हैं, तो जो है आपका बच्चा अगर बड़ा भी है, इवन आप अगर फर्स्ट टाइम मदर बनी हुई है, आपका बच्चे की और आपकी पहली सर्दी है, तो आप तिल के तेल में सब्जी वगैरह भी बनाएं, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगी। अंदर से गर्माहट मिलेगा, आपको भी जल्दी से जल्दी सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगी, आपके बच्चों को भी नहीं होगी। और इस ऑयल को आप बच्चे के लिए मसाज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑयल है Daberlaltel. जी हाँ दोस्तों, ये ऑयल तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इस ऑयल में मतलब ईच एंड एवरीथिंग होता है, वो बहुत ज़्यादा गर्माहट होती है इस तेल में। इस ऑयल को आप सर्दियों में भी यूज़ कर सकते हैं, गर्मियों में भी यूज़ कर सकते हैं। इस ऑयल के ऊपर मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियो बनाई हुई है, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से जाके देखिएगा, आपको पता चलेगा कि इस ऑयल के कितने बेनिफिट्स हैं, ठीक है। तो ये ऑयल भी आप अपने बच्चों के लिए सर्दियों में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑयल है जो कि है musterdoil. जी हाँ दोस्तों, musterdoil जो कि जिसे हम सरसों का तेल कहते हैं, ये ऑयल तो सर्दियों में जो है नंबर वन पोजीशन पे पाया जाता है।
यकीन मानिए, अगर आप इस ऑयल से अपने बच्चों की मसाज करते हैं तो आपके बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। इस ऑयल में आपको करना क्या है, इस ऑयल में आपको जो है, इस ऑयल को आपको जो गैस पे गर्म कर लेना है। जब ये गर्म हो जाए तो इसमें आपको अजवाइन के कुछ दाने जो होते हैं, अजवाइन एक चम्मच भर के अजवाइन डाल दीजिए, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की डाल दीजिए, थोड़ा सा जो है आप उसमें मेथी मेथी के दाने डाल दीजिए। उसके बाद आप इसको पका लीजिए और उसके बाद जब ये पक जाता है तो उसके बाद छान करके उससे बच्चों की मसाज कीजिए। इससे आपके बच्चे को अगर सर्दी खांसी जुकाम अभी चल भी रहा है ना, तो भी बच्चे को बहुत जल्दी आराम मिलेगा, बहुत जल्दी बच्चे की जो सर्दी खांसी जुकाम है वो ठीक हो जाएगी। बच्चे की चेस्ट की इससे अच्छे से मसाज करें, सर्दी खांसी जुकाम है तो, अगर नहीं है तो बच्चे की अच्छी तरीके से पूरी बॉडी की मसाज करें, बच्चा जो है बहुत जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा आपका। अगर नहीं है तो सर्दियों में आप इस ऑयल का यूज़ कर सकते हैं बच्चों की मसाज के लिए, बच्चों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा अंदर से गर्माहट मिलने में। नेक्स्ट ऑयल है जो कि ऑयल ना कह के हम ये कहेंगे कि घी है, उससे भी आप अपने बच्चों की मसाज कर सकते हैं। इससे क्या होता है, बच्चे को गर्माहट भी मिलती है, बच्चे की स्किन भी अच्छी होती है, उसके एक एज अ मॉइस्चराइजर का काम करता है, जो कि आपके बच्चों की सर्दियों में स्किन को फटने से ईच एंड एवरीथिंग जो जो होती है ना, खुश्क वगैरह हो जाती है, तो उससे भी बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलता है। अच्छा, एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, आप कोई सा भी तेल यूज़ करती हैं हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि जो भी तेल आप यूज़ कर रही हैं उसे बच्चों को ऊपर अप्लाई करने से पहले हाफ एन आवर पहले आप उसको थोड़ा सा सनलाइट दिखा दें, अगर पॉसिबल हो पा रहा है। वैसे धूप तो नॉर्मली सर्दियों में निकलती ही है, थोड़ी बहुत निकलती है, बट अगर किसी दिन नहीं निकलती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जब भी निकलती है तो आप उस ऑयल को आधा घंटे के लिए जो है धूप में रख दें, वो हल्का गुनगुना हो जाता है, देन आप उस ऑयल से बच्चे की मसाज करें, बच्चे के ऊपर इसका बहुत बढ़िया असर होता है। तो ये एज अ न्यू मदर्स आप सभी के लिए एक नॉलेज वाली बात है जो कि आप सभी को ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर आप ऐसा करती हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि आप ऐसा करती हैं कि नहीं। साथ ही साथ में एक इंपॉर्टेंट बात कि आपको किस ऑयल से बच्चों की मसाज बिल्कुल नहीं करनी है सर्दियों में। जी हाँ दोस्तों, आपको जो है कोकोनट ऑयल जो होता है, जो कि ठंडे तासीर का जो तेल होता है, वो आपको बच्चों के ऊपर अप्लाई नहीं करना है सर्दियों के मौसम में। इससे अगर आप अपने बच्चों की मसाज करेंगे तो बच्चों को ठंड लगने के जो चांसेस है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। और हमेशा जो है मसाज करते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे को एक बंद कमरे में मसाज करें, बच्चे उस रूम में ज़्यादा ठंडक ना हो, बच्चे को जो धूप में जो है ना सनलाइट में वहाँ पर ले जाकर मसाज करें, हल्की धूप आ रही हो छन छन के, या फिर आ, मतलब एकदम डायरेक्ट तेज रोशनी ना हो, हल्की हल्की धूप की आँच आ रही हो, उसमें भी आप बच्चे की मसाज कर सकते हैं। इससे बच्चे को काफ़ी हद तक सर्दियों में सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ, कोल्ड सबसे आराम मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मैंने आपको बताई। अगर कमरे में ज़्यादा ठंडक समझ में आ रही है तो आप रूम हीटर वगैरह का यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपके बच्चों को ठंड के चांसेस कम होंगे। तो अगर ये वीडियो यूज़फुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर रहिएगा, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, हमारी न्यू मदर्स के साथ में, जिससे उन सभी की भी हेल्प हो सके। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरह के और यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.